नमस्कार प्यारे बच्चों, मैं विजय। बच्चों आज हम लोग calculus bsc 1st year में रैखिक अवकल समीकरण Linear Differential Equation की शुरुआत कर रहे हैं, जो आपको यूनिट 4 कलन कैलकुलस में दिया हुआ है। प्यारे बच्चों एक क्वेश्चन इसमें से बिल्कुल 100% आएगा, है ना। इसके बाद और इसको पक्का करने के लिए आप बर्नौली का समीकरण कर लीजिएगा और एक क्वेश्चन आप एग्जैक्ट Differential Equation से भी पा सकते हैं। तो ये हम कंटिन्यूअस करते जाएंगे, ठीक है बच्चों। हम इसके पहले का इंटीग्रेशन का चैप्टर छोड़ दिए हैं क्योंकि आपने क्लास ट्वेल्थ में इंटीग्रेशन पढ़ा है, उसको हम बाद में बताएंगे। तो चलिए आज की क्लास देखते हैं। ऐसे भी आप इसको भी पढ़ चुके हो क्लास ट्वेल्थ में, फिर भी हम इसको और देख रहे हैं प्यारे बच्चों। रैखिक अवकल समीकरण Linear Differential Equation क्या होता है? Linear Differential Equation, an equation is of the form dy by dx plus py is equal q is called linear differential equation. देखिए समीकरण, समीकरण dy by dx plus py is equal q of x, या दूसरे रूप में डिपेंडेंट को इंडिपेंडेंट, स्वतंत्र चर को परतंत्र चर बनाइएगा तो आप पाएंगे dx upon dy plus px is equal q of y। यहां पर यह ध्यान देना होता है, ये देखो यदि y है ऊपर तो यहां y होगा और इधर पूरा x में होगा, यहां x है यहां x है तो इधर पूरा किस में होगा, y में होगा। देखिएगा, ये देखिए, यानी स्वतंत्र चर यहां पर x है तो इधर पूरा x में होगा, यहां पर स्वतंत्र चर y है तो पूरे y में होगा, ठीक है। तो इस रूप के समीकरण को ही हम रैखिक अवकल समीकरण कहते हैं, है ना। कि रूप के समीकरण को रैखिक अवकल समीकरण कहते हैं प्यारे बच्चों, याद रखिएगा, Linear Differential Equation कहते हैं। ये देखिए रैखिक अवकल समीकरण कहलाता है। चलो ठीक है, अब इसका सॉल्यूशन कैसे निकालते हैं इस पर डिस्कस करेंगे। जैसे कि हमको पहला रूप दिया है समीकरण एक का रूप, इसमें परतंत्र चर y है, स्वतंत्र चर x है, हमेशा सॉल्यूशन परतंत्र चर में आता है। तो हम समीकरण एक के लिए पहले तो समाकल गुणक निकालेंगे। समीकरण एक के लिए क्या निकालिएगा, समाकल गुणक, इंटीग्रल फैक्टर IF के नाम से हम लोग जानते हैं, इंटीग्रल फैक्टर कहते हैं। यह होता है ई पावर कितना, pdx।
अब इसका सॉल्यूशन क्या होगा, समीकरण का हल क्या होगा? जब ऐसा आया तो इसका सॉल्यूशन होगा, समीकरण का हल कैसे लिखते हैं? परतंत्र चर आपने देखा पहला इक्वेशन में y है, इसके बाद यहां पर इंटीग्रल फैक्टर का गुना करेंगे और फिर इंटीग्रल फैक्टर का यहां पर गुना में रहेगा और इधर qx जो भी आएगा इसको यहां पर रखिएगा प्लस सी, है ना। इसी के हिसाब से आपको क्या कर देना है, है ना, इसको सॉल्व कर देना है और यही इसका सॉल्यूशन होगा प्यारे बच्चों, याद रखिएगा। ये देखिएगा, ये तो पहला रूप हो गया। अब समीकरण दो का रूप क्या होगा? यदि समीकरण दो के लिए है तो समीकरण दो में परतंत्र चर x है, स्वतंत्र चर y है, तो इसके लिए समाकल गुणक इंटीग्रल फैक्टर होने वाला है e to the power p d y। अब ये सॉल्यूशन किस में आएगा? परतंत्र चर x है तो x में आएगा। X I f is equal integration of I f into q of y, और ये होता है dy प्लस कितना c, ठीक है ना। अर्थात हम इसको लिखेंगे x into integral factor e to the power p d y integration integral factor e to the power p d y और q of y d x plus कितना c। यही दो रूप है और इसी दोनों तरीके से इसी प्रकार सॉल्यूशन निकालना है प्यारे बच्चों। आप ऐसे क्लास ट्वेल्थ में पढ़ चुके हो, यदि आप नहीं पढ़ा होगा तो बस शुरुआत, इसका कंसेप्ट पूरा यही है, डेफिनेशन यही है, याद रखिएगा। चलो क्वेश्चन देखो, हंड्रेड परसेंट समझ में आना है। पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर सीन हो रहा है, हल कीजिए dy by d x plus y cot x is equal to cos x. तो इसको हम समीकरण नंबर एक मान लेते हैं बच्चों। समीकरण एक, ये देखिए समीकरण एक dy by d x plus p y is equal q of x के रूप का है, के रूप का है। हम इसको क्या करेंगे, तुलना करेंगे। चलो तुलना करते हैं। तो तुलना करने पर आपको क्या मिलना है, ये देखो p के जगह में कौन बैठा है, cot two x, q of x के जगह में टू कॉस एक्स। तो चलिए मैं राइट कर देता हूं, p is equal cot x और q या q ऑफ x जो कहें, ये हो गया टू कॉस एक्स। हमें सबसे पहले क्या फाइंड आउट करना होगा, इंटीग्रल फैक्टर की बात करना होगा, समाकल गुणक की बात करना होगा। हम पहले इक्वेशन के लिए हम इंटीग्रल फैक्टर यहां पर जानते हैं प्यारे बच्चों pdx। ये देखो p का वैल्यू डालिएगा तो आप पाइएगा इंटीग्रेशन कॉट एक्स dx। क्या इंटीग्रेशन कॉट एक्स dx का फार्मूला जानते हैं? बिल्कुल जानते हैं। समाकलन कॉट एक्स का क्या होता है, लॉग साइन एक्स होता है प्यारे बच्चों, याद रखिएगा। और जब कभी भी e की पावर में लॉग आ जाए तो इसको हटा देते हैं और यहां पर क्या आ जाता है, साइन आ जाता है। ये बस रहेगा, बाकी दोनों एलिमिनेट हो जाएगा। हमें इंटीग्रल फैक्टर फाइंड हो गया। अब समीकरण का हल किसमें आएगा, समीकरण का हल। यहां पर परतंत्र चर y है, y इंटू इंटीग्रल फैक्टर, ये देखिएगा y into integral factor, integral factor q आपके पास कितना है, two cos x dx plus कितना हो गया c। ये देखिए अब इंटीग्रल फैक्टर हमने पाया है sin x, रख दीजिएगा, यह हो गया sin x और यह हो गया two cos x dx। बच्चों आपको मालूम है two sine x cos x क्या होता है, साइन टू एक्स होता है, जानते हो ना, बिल्कुल जानते हो। हम इसको इस फार्मूला के थ्रू समाकलन sine two x d x में बदल देते हैं और साइन टू एक्स का समाकलन क्या होता है, साइन टू एक्स का समाकलन होता है minus cos two x divided by कितना, टू। ऐसे तो ये आंसर आ चुका है। यदि आप साइन से डिवाइड करना चाहते हो तो आप दे सकते हो, आपके ऊपर है आप करना क्या चाहते हो। यदि मैं साइन से डिवाइड करूं तो y is equal minus two cos two x cos two x by two sine x plus c upon sine x। Finally यदि इसको ब्रेक करना चाहते हो तो कर सकते हो, या फिर ऐसा राइट कर सकते हो cos two x sec cosec x plus c cosec x, ये भी राइट किया सकते हैं। तो आपके ऊपर है आप किस ढंग से करना चाहते हैं कि cos टू एक्स को बदलना चाहते हैं। कैसे बना समझ में आया? बिल्कुल आया होगा। ये देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है बच्चों, है ना, समीकरण एक की तो देखो समीकरण एक dy by d x plus p y upon q of x के रूप का है कि नहीं है पहले चेक करना पड़ेगा। तो हम लोग क्या करेंगे, वन प्लस एक्स स्क्वायर से भाग देंगे। क्या करेंगे, पूरे को वन प्लस एक्स स्क्वायर से भाग देने पर क्यों दोगे भाई, हमको मालूम है कि जो भी रैखिक अवकल समीकरण या कोई भी समीकरण केवल dy by D x के फॉर्म में यहां पर दिखता है, हमें dy by D x बनाना पड़ेगा। तो हमने डिवाइड किया, हमको मिला dy by d x two x upon one plus x square y, और इसको मैंने ट्रांसफर किया तो हमने पाया four x square upon one plus x square. मान लीजिएगा समीकरण नंबर एक, समीकरण एक dy by d x plus p y is equal q of x के रूप का है, अतः तुलना करने पर, तुलना करने पर क्या कीजिएगा, p is equal कितना होगा two x upon one plus x square, q is equal होगा four x square upon one plus x square. अब देखिए इसके बाद क्या काम करते हैं, इसके बाद आप इंटीग्रल फैक्टर की तैयारी करते हो, समाकल गुणक निकालने की तैयारी करते हो। क्या होता है भाई? पीडीएक्स, और यहां पर हमारे पास two x upon one plus कितना है? X square d x. अब इसमें एक चीज देखिए, मैं यदि यहां पर वन प्लस एक्स स्क्वायर को टी सपोज करूं तो यदि मैं डिफ्रेंशिएट करूंगा तो टू एक्स डी एक्स होगा, डी टी होगा, और two x d t d x d t हो गया तो integration e to the power d t by कितना हो गया? टी हो गया, और डी टी बाई टी कितना होगा? लाग एक्स होगा। तो डायरेक्टली आप राइट कर सकते हैं इसका समाकलन लाग वन प्लस कितना एक्स स्क्वायर। यदि आप निकालना चाहो तो हम यहां पर अलग से निकाल के आपको बता देते हैं। वन प्लस एक्स स्क्वायर को सपोज कीजिएगा टी, आप पाइएगा two x d x is equal कितना डी टी, और two d two x d x d t है तो यहां पर डी टी अपान कितना आएगा टी, और टी का मतलब डी टी बाई टी का मतलब लाग टी, और टी का वैल्यू वापस रखिएगा तो आप पाइएगा log one plus x square. अब देखो ई पावर लाग हटेगा तो क्या पाइएगा? वन प्लस एक्स स्क्वायर। अब ये तो आपने इंटीग्रल फैक्टर पा लिया है। अब क्या करेंगे हम लोग? समीकरण का हल निकालेंगे बच्चों। समीकरण एक है ना, समीकरण का हल सीधा लिख देते हैं। यहां पर डिपेंडेंट वेरिएबल परतंत्र चर कौन है? वाई। इंटीग्रल फैक्टर कितना पाए हो? वन प्लस एक्स स्क्वायर। यहां पर integral factor one plus x square, q of x कितना है? फोर एक्स स्क्वायर अपान कितना? वन प्लस एक्स स्क्वायर, और इधर डी एक्स लगाइएगा प्लस कितना सी भी लगाइएगा। तो one plus x square cancel हुआ, आपने पाया प्यारे बच्चों y one plus x square, मैंने फोर को कॉमन निकाला और एक्स स्क्वायर को राइट किया x cube by three plus कितना सी। यदि आप देना चाहते हो तो y is equal four by three x cube upon one plus x square plus c upon कितना वन प्लस एक्स स्क्वायर। बस इस ढंग से आपको क्या करना है, इसका सॉल्यूशन फाइंड आउट करना है। तो बच्चों ये भी समझ में आया होगा। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं और बहुत सारे क्वेश्चन हमारे पास। ये देखिए, ये dy by d x plus p y is equal q. Here यहां पर देखो कंपेयर करो, p के जगह में कौन बैठा है, किससे कंपेयर कर रहे हो भाई? P y is equal q से। तो टू बाई एक्स पी के जगह में है, क्यू के जगह में साइन एक्स। हम निकालेंगे integral factor, a to the power कितना p d x, dependent variable y है, है ना, तो क्या हो जाएगा p two by x d x, इसका हो गया e power two log x. हम जानते हैं प्यारे बच्चों log m to the power n, n log m होता है। हम इस कंसेप्ट को यूज करेंगे तो ई पावर कितना हो जाएगा, log एक्स स्क्वायर होगा, ई पावर हटेगा, हम इंटीग्रल फैक्टर एक्स स्क्वायर पाएंगे। ठीक, चलो अब आगे बढ़ते हैं। समीकरण का हल हमारे पास क्या आएगा, हम पाएंगे y into x square is equal x square into कितना sin x dx। देखिएगा x square into sine x d x, बिल्कुल। अब इसको प्लस कितना c, हम इसको सॉल्व करते हैं, डायरेक्ट भी कर सकते हो, पहला दूसरे का माइनस कॉस एक्स, फिर पहला जो है उसका डिफ्रेंशिएट करते हैं, अवकलन करते हैं, फिर इसको ब्रैकेट सहित ले जाइएगा और कॉस का माइनस माने साइन पाइएगा, माइनस तो पहले से है, फिर माइनस एक माइनस एक प्लस, फिर टू एक्स का टू, फिर माइनस साइन एक्स का आ जाएगा कितना कॉस एक्स और प्लस कितना सी। तो फाइनली हमने पाया y x square minus x square cos x minus minus plus two x sine x, और यहां पर प्लस कितना हो जाएगा टू कॉस एक्स हो जाएगा प्यारे बच्चों, याद रखिएगा, प्लस कितना सी। इसको एक्स स्क्वायर को डिवाइड करना चाहते हो तो कर सकते हो x square cos x plus कितना two x sine x plus कितना two cos x plus c dividing by कितना हो गया एक्स स्क्वायर। तो आपके ऊपर है आप कैसा करना चाहते हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं प्यारे बच्चों, ये देखिएगा समीकरण एक में भाग दीजिए वन प्लस एक्स स्क्वायर से, वन प्लस एक्स स्क्वायर से दोनों पक्षों को भाग देने पर क्या पाइएगा d y by d x plus two x upon one plus x square y और cos x upon one plus x square. तो यहां पर देखो p के जगह में कौन बैठा है two x upon one plus x square, q के जगह में कौन बैठा है cos x upon one plus कितना एक्स स्क्वायर। सबसे पहले हम लोग फाइंड करेंगे integral factor e to the power two x upon one plus x square d x. ये तो अभी आपने निकाला है, यह क्या होता है e to the power कितना log one plus x square. यहां से हमने पाया ई पावर लाग हटाइएगा तो पाइएगा one plus x square. Dependent variable कौन है y है, वन प्लस एक्स स्क्वायर, और यहां पर integral factor one plus x square ये हो जाएगा कॉस एक्स अपॉन कितना वन प्लस एक्स स्क्वायर और ये डी एक्स, ये दोनों कैंसल, आपने पाया one plus x square cos का कितना साइन और प्लस कितना सी। ये देखिए तो y is equal sine x plus c dividing by one plus कितना एक्स स्क्वायर। तो बच्चों इसी ढंग से क्या करना है, सॉल्व करना है, समझ में आ गया होगा। ये देखिए बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन, देखो सॉल्व कीजिए, हल कीजिए, क्या दिख, दिख रहा है, कुछ पता चल रहा है, सेपरेशन कर सकते हो, कुछ नहीं। सबसे पहले तो हम dy by D x बनाते हैं। चलिए देखिए इसको dx को नीचे ले जाता हूं तो x minus Tan inverse y dy by d x is equal, ये देखो इसको नीचे लाएँगे तो ट्रांसफर करेंगे तो minus one plus y square हुआ। अब मान लो मैं इसको dy by d x is equal minus one plus y square कर दिया, अपान कितना x minus tan inverse y. तो देखिए कॉम्प्लिकेशन दिख रहा है, हम इसको टू पार्ट में भी डिवाइड करेंगे, one upon x minus tan inverse y, y square upon x minus tan inverse y, तो ये कॉम्प्लिकेशन हो जाएगा। इसलिए हम इसको क्या करते हैं, उल्टा कर देते हैं प्यारे बच्चों। अब डिपेंडेंट वेरिएबल का रोल इंडिपेंडेंट करेगा और इंडिपेंडेंट वेरिएबल का रोल डिपेंडेंट वेरिएबल करेगा। यानी हमने बदला तो इधर को भी बदलाव करना पड़ेगा, एक्स माइनस कितना टेन इनवर्स वाई और ये हो गया वन प्लस वाई स्क्वायर। अब इसको अलग अलग कीजिएगा, dx upon dy आप पाइएगा एक्स अपान कितना one plus y square minus कितना tan inverse y upon one plus कितना वाई स्क्वायर। देखिएगा बिल्कुल ठीक है। अब इसको हम पूरे को ये इस ढंग से राइट कर सकते हैं, minus x upon one plus y square minus कितना tan inverse y upon one plus कितना वाई स्क्वायर। अब ये देखिए रैखिक अवकल समीकरण का रूप है, यहां पर डिपेंडेंट वेरिएबल कितना है एक्स। अब ये सॉल्यूशन किस में आएगा, एक्स में आएगा। तो यहां देखो पी के जगह में कौन बैठा है, minus one upon one plus y square. ये देखो माइनस सहित लेंगे, और क्यू ऑफ वाई के जगह में बैठा है, क्यू ऑफ वाई के जगह में बैठा है minus tan inverse y one plus y square. चलो अब इसका I F निकाल लो, तो इंटीग्रल फैक्टर क्या होगा, a to the power p d y होगा। यहां पर आप रखिएगा तो पाइएगा वन प्लस कितना वाई स्क्वायर डी वाई, तो इसका कितना आ जाएगा आपको मालूम है, इसका होता है टेन इनवर्स, तो टेन इनवर्स वाई हो गया, ये इंटीग्रल फैक्टर हो गया प्यारे बच्चों। अब समीकरण का हल क्या लेते हैं, देखिएगा एक्स डिपेंडेंट वेरिएबल है, ये हो गया इंटीग्रल फैक्टर, ये हो गया इंटीग्रल फैक्टर, और क्यू कितना है टेन इनवर्स वाई, एक मिनट बच्चों, हाँ ठीक है, tan inverse y upon one plus y square d y plus कितना सी। चलो यहां से हम टेन इनवर्स वाई को क्या मानेंगे, t, one plus one upon one plus y square d y is equal कितना डी टी।
और इसको ट्रांसफर कीजिएगा तो पाइएगा y इज इक्वल कितना टेन टी। चलो हम इसको क्या करते हैं, x इंटू ई पावर कितना माइनस कितना हो जाएगा इसका टेन इनवर्स y, ये हो गया। अब इज इक्वल इसमें आप पाइएगा ई पावर कितना t, ई पावर कितना t, यहां से हो जाएगा डी टी प्लस कितना होगा c। अब इसको इंटीग्रेट करें, इंटीग्रेशन बाई पार्ट करें, खंडशः समाकलन करें तो आप पाएंगे पहला दूसरे का फिर पहले का अवकलन, दूसरे का समाकलन और टोटल जो रिजल्ट आएगा उसका फिर से क्या करेंगे, समाकलन करेंगे। यही फार्मूला है। तो चलो x e to the power minus tan inverse y is equal minus t e power कितना t और ये हो गया one e power t d t plus कितना c। अब इसको इंटीग्रेट कीजिएगा तो माइनस कितना tan inverse y is equal minus यहां से आ जाएगा ई पावर टी दोनों में कॉमन टी माइनस कितना वन प्लस कितना सी। टी का वैल्यू रखिएगा तो आप पाएंगे कितना पाएंगे माइनस टेन इनवर्स वाई, यहां पर टी के जगह में आपने क्या माना है tan inverse y, tan inverse y minus कितना वन प्लस सी। अब ई पावर टेन इनवर्स वाई से डिवाइड कीजिएगा तो पाइएगा ये तो कैंसिल हो जाएगा, अब ये ऊपर जाकर प्लस में आ जाएगा, नीचे आएगा तो, तो ये इस ढंग से इसका सॉल्यूशन हमको मिलना है। ठीक, तो समझ में आया बच्चों कैसे किए। अब देखिए दूसरा क्वेश्चन यहां पर हमको दिख रहा है, देखो dy by d x, x minus e to the power minus tan inverse y one plus y square, d y by d x, इसको ले जाइएगा, देखिए सेम क्वेश्चन दिख रहा है, एक मिनट और चेक कर ले बच्चों इसको, ठीक है, क्वेश्चन तो सेम दिख रहा है, d x upon d y minus one minus e power tan inverse y upon कितना, सॉरी एक्स माइनस है ना, एक्स, ये हो जाएगा, तो ये हो जाएगा वन प्लस वाई। इसको अलग अलग कीजिएगा, सेम क्वेश्चन हो गया, देखो थोड़ा सा चेंज करके दिया है इसको, ये आ जाएगा One upon one plus y. तो इसको आप लोग आगे बढ़ा सकते हैं, पिछला जैसे है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं प्यारे बच्चों अगला क्वेश्चन की ओर। ये देखिए क्या दिया है, हम इस पूरे को dy by d x is equal y upon sine two x tan x upon sine two x write कर सकते हैं। हम इसको ट्रांसफर करेंगे तो कितना हो जाएगा, देखो y upon sine two x है तो साइन का कितना होगा, cos टू एक्स होगा। इसको ऊपर सॉरी कोसेक या रहने दीजिए, एक काम करें y upon sine two x रखिए और इज इक्वल यहां पर आएगा tan x upon sine two x, या साइन बाई कास कर सकते हो यहां पर। ये देखिए साइन बाई कास और इसका हो गया two sine x cos x. चलिए जो कैंसिल होता है कैंसिल कीजिएगा तो आप पाइएगा, देखो minus y upon sine two x, यहां पर आएगा टू कास स्क्वायर एक्स तो ऊपर हो जाएगा सेक स्क्वायर एक्स। ये देखिए अब यहां पर देखो हियर पी के जगह में कौन बैठा है, माइनस साइन टू एक्स, और क्यू के जगह में वन बाई टू, यह हो गया सेक स्क्वायर एक्स। अब साइन को कोसेक में बदल डालिएगा तो चलिए p is equal minus cosec two x. Integral factor की बात करते हैं, a to the power p d x minus ये हो जाएगा cosec two x d x, ये आ गया। अब कोसेक एक्स का इंटीग्रेशन क्या होता है, लाग में होता है बच्चों, लाग ऐसे तो हम टेन एक्स बाई टू जानते हैं, तो यहां पर x है तो x बाई टू होगा, टू एक्स है तो टेन एक्स होगा। ये देखिए two x by two tan x. अब माइनस को हटाइएगा तो पाइएगा वन अपॉन टेन एक्स, आपको मिलेगा वन अपॉन टेन एक्स। अब इसका सॉल्यूशन होगा समीकरण का हल, y into one upon tan x is equal integral factor one upon tan x q one by two sec square x plus c. Tan x को टी मानिएगा, sec square x d x is equal d t, तो क्या मिलेगा वन अपॉन टेन एक्स, ये हो जाएगा वन बाई टू को बाहर कीजिए, one by t d t plus कितना सी, One upon tan x log t. अब इसको है ना, इसको टेन एक्स का मल्टीप्लाई कर लो, सब मिल जाना है, ठीक है। बस इसी ढंग से बनाना है प्यारे बच्चों। आगे बढ़ते हैं, देखिए और क्वेश्चन। ये देखो डी बाई ऐसे तो वी मान करके कर सकते हो, इस तरीके से भी किया जा सकता है। इसको मैंने उल्टा कर दिया, one plus x plus y, x है तो एक्स वाले को लाइएगा, बाकी वही रहने दीजिए। अब यहां p की जगह वन, q की जगह में वन प्लस वाई, है ना। अब यहां पर देखो a to the power I F, a to the power p d x, a to the power minus one d x, sorry d y आएगा बच्चों, एक मिनट, हाँ ये आएगा डी वाई माइनस वाई। समीकरण का हल एक्स में आएगा, x into e to the power minus y, q one plus y, d y plus c. तो इसको तो आसानी से आप इंटीग्रेट कर सकते हो। क्या करोगे, इंटीग्रेशन बाई पार्ट मान लो, वन प्लस वाई, इसका वन होगा, फिर वापस आएगा तो ई पावर माइनस वाई आ जाएगा। तो x e to the power minus y, इनमें से minus e power minus y common, one plus y minus one, इसको कैंसिल कीजिएगा और ट्रांसफर करेंगे तो आपको आंसर मिलना है। ठीक, आगे बढ़ते हैं बच्चों। ये देखो बहुत बढ़िया क्वेश्चन। इसको क्या कीजिएगा, d y by d x, तो इसको हम अलग करेंगे तो उस टाइप तो आएगा नहीं, इसके लिए फिर इसको d x upon d y कर दो, बेस्ट रहेगा। ये आ गया फॉर्म इसका, एक्स अपॉन वाई अलग करके इधर ले आए और ये जाए टू वाई स्क्वायर। अब इंटीग्रल फैक्टर, तो यहां पर p के प्लेस पर क्या है, one by y, q two y square, integral factor one upon y d y, ये आ गया log y minus one upon y. ठीक है बच्चों, अब समीकरण का हल देखो, x minus one upon y two y square, तो आपको मिलेगा माइनस टू वाई का y square by two plus कितना सी। कैंसिल होता है कैंसिल कीजिए, अदरवाइज यही आंसर है। ठीक है प्यारे बच्चों, एक देखो ये क्वेश्चन है। सबसे पहले तो इसको डिवाइड करो, x x cos x, p कितना है, ये हो जाएगा cos x, और q, बस इसको इंटीग्रल फैक्टर पहले इंटीग्रेशन कर लो ना, क्या दिक्कत है। इसको टी मानिएगा नीचे वाले को, तो इसको टी मानेंगे तो पहला वैसी कॉस का माइनस साइन, सॉरी कॉस का साइन, फिर एक्स कॉस का, तो ये लाग आएगा, लाग एक्स कॉस एक्स। अब integral factor e to the power डालेंगे, e to the power log, e power log हटाइएगा, समीकरण का हल ये y में आएगा, y into x cos x, बच्चों log x नहीं है, x cos x, x cos x, और इसका q वन अपॉन एक्स, इसको हटाइएगा, वन का x पाइएगा, और यही इसका आंसर है। तो बच्चों मुझे उम्मीद है आपको ये रैखिक अवकल समीकरण हंड्रेड परसेंट समझ में आया होगा। नेक्स्ट क्लास में हम बर्नौली समीकरण लेके आएंगे, उसके बाद यथातथ एग्जैक्ट समीकरण को, एग्जैक्ट इक्वेशन को कैसे सॉल्व करते हैं इसके बारे में आपको जानकारी देंगे। ठीक है बच्चों, बस इस तरीके से कंटिन्यू चलता रहेगा। यदि हमारा क्लास अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। बच्चों इस चैनल में आपको यदि आप फर्स्ट ईयर से सेकंड ईयर जाएंगे तो पूरा ए टू जेड मिलना है, शुरुआत से पढ़िएगा, कहीं ट्यूशन मत कीजिएगा, पूरा उसके अंदर मिलेगा। और जो भी डाउट है आप कमेंट बॉक्स में जरूर बताएंगे तो मैं बताऊंगा आगे।
तो अभी तो आपको फर्स्ट ईयर की तैयारी करना है, इसको अच्छे से कर लीजिएगा, है ना, एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है प्यारे बच्चों। ठीक, तो चलिए आज का क्लास यहीं तक रखें। धन्यवाद, नमस्कार।